दोस्तो इस्ट्रम कार्ट के तरफ से एक न्यू पोर्टल लॉंच कर दिया गया है और अब आप लोग इसी पोर्टल के माद्धियम से इस्ट्रम कार्ट की जितनी भी नई नई इसकिम्स हैं उनकल आप लोग ले सकते हैं और इसी के साथ में जो भी ये न्यू पोर्टल लॉं आप लोगों को इस new portal में login करना है कौन कौन से services का lab आप लोगों को इस new portal में मिलने वाला है और कैसे आप लोग किसी भी योजना के अंतरगत online ही apply कर सकते हैं तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले आपको अपने mobile के google को open करना है और यहाँ पर आपको type करना है e-shrum card इतना type करने के बाद मैं search करेंगे जैसे ही search करेंगे पहले number पर ही आप लोगों को portal देखने को मिल जायेगा तो आप लोगों को इसी portal पर एक बार click कर देना है click करने के बाद में आप लोग e-shrum card के official portal पर redirect हो जाएंगे जिसके लिए आपको go to mine page वाले option पर एक बार click करना है अब आपके सामने कुछ इस तरह हैं से pop up आ जाएगा जिसे कि आपको यहाँ से cut कर देना है इसके बाद में कुछ नीचे के side में आ जाना है जो भी new portal है उसका link आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा पहले number पर ही और इस portal का नाम है बन stop solution इसी के नीचे आप लोगों को एक option देखने को मिल जाता है already registered login तो आपको यहाँ पर login वाले option पर एक बार click कर देना है और click करने के बाद में यहाँ पर हमें same to same यहाँ पर फिल कर देना है अपको कि आपको यहाँ पर send OTP वाले option पर एक बार click करना है click करने के बाद में आपके mobile number पर एक OTP send किया जाएगा उस OTP को यहाँ पर fill कर देना है और OTP실 करने के बाद में submit वाले option परあー kliک करने के और आपको करने के बाद में fingerprint device नहीं होगी और ना ही Irish device होगी तो आप लोगों को यहाँ पर OTP वाले option को select कर लेना है option को select करने के बाद में capture देखने को मिल जाएगा इस capture code को दुबारा से आपको यहाँ पर enter कर देना है इसके बाद में यहाँ पर आपको submit वाले option पर एक बार click करना है click करने के बाद में आपके आधार card में जो भी mobile number link है तो इस mobile number पर एक बार फिर से OTP send किया जाएगा अब उस OTP को आप लोगों को इस वाले box में fill कर देना है और OTP fill करने के बाद में validate वाले option पर एक बार click करना है और इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से page आ जाता है जिसमी कि यहाँ पर आपको एक box दिखाई दे रहा है इस वाले box पर आप लोगों को tick नहीं लगाना है अगर आप इस पर portal launch किया गया है उस portal में successfully login हो जाएंगे जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो इसका जो लुक है पूरी तरह से change हो चुका है और यहाँ पर और भी कुछ नई services को भी aid कर दिया है सबसे उपर के साइड में आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर आप लोगों की आधार कार्ड में जो photo है उस photo को देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आपका इस रम कार्ड नंबर भी देखने को मिल जाएगा इसके बाद यहाँ पर नाम लोग आउट करना चाहते हैं तो लोग आउट भी कर सकते हैं अब हम यहां पर एक एक करके सभी schemes के बारे में दिखा देता हूँ और साथ यह आपको कैसे apply करना है उसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ जैसे कि यहां पर सबसे पहली category है health की तो हम health वाले option पर एक बार click करेंगे और इसमें अभी आप लोग देख सकते हूँ एक ही scheme को aid किया गया है जिस scheme का नाम है यहां पर आयूश्मान भारत प्रधान मंत्री जन आरोगी योजना और इस योजना के तो apply वाले option पर एक बार click करेंगे इसके बाद में आयूश्मान कार्ट की optional website पर आप लोग redirect हो जाएंगे और बहीं से आप अपना आयूश्मान कार्ट बना सकते हैं और इससे तरह से यहां पर जो दूसरी service है insurance तो इस वाले option पर हमें एक बार click करना है click करने के बाद में insurance से संबंदे जितनी भी schemes चलाई जा रही तो उनके नाम भी आप यहां पर देख सकते हैं जिसमें की पहली scheme है प्रधान मंतरी सुरक्षा बीमा योजना और दूसरी scheme है प्रधान मंतरी जीवन जियोती बीमा योजना इस योजना के अंतरगत भी आप लोग यहीं से apply कर सकते हैं इसके बाद में यहां पर कुछ schemes pension के लिए भी चलाई जाती हैं यहां पर अभी आप देख सकते हो यहां पर अभी फिलाल एक ही scheme है जिस scheme का नाम है प्रधान में योजना के अंतरगत आप लोग गवर्मेंट के तरफ से लोन ले सकते हैं लोन के लिए apply कर सकते हैं तो लोन अगर आपको चाहिए हो तो यहीं से आप लोग apply करके प्रधान में यहां पर 20,000 और तीसरी बार में 50,000 रुपय तक का लोन ले सकते हैं इसी के साथ में यहां पर और भी काफी सारी schemes चलाई जा रही हैं जिसमें कि housing से related है food security यानि के राशन कार्ट बगर अभी आप apply कर सकते हैं यहां पर आप लोगों को housing का option भी मिल जाता है जैसे कि अगर आप लोगों को राशन कार्ट के ल जाता है employment तो इस वाले option पर हमें एक बार click करना है then click करने के बाद में अभी आप देख सकते हो employment से संबंदित काफी सारी schemes चलाई जा रही हैं जिसमें कि यहां पर आप लोग मन रहेगा job card के लिए भी apply कर सकते हैं PM कौसल विकास योजना के लिए apply कर सकते हैं PM EGP loan यानि कि इस योजना के अंतरगात आप लोग government के तरफ से loan के लिए apply कर सकते हैं loan के लिए eligibility क्या है कैसे apply करना है तो i button पर click करेंगे then इसके बाद में यहां पर इस योजना से related complete information आपको देखने को मिल जाती है और इसी के साथ में यहां पर प्रधान मंतरी आबास योजना को भी aid कर लिए गया है आई बेंटन पर क्लिक करके इनफोर्मेशन प्राप्त कर सकते हैं apply करने के लिए आपको apply ऐाले option पर एक बार गिलिक करना होगा जिन categories के लिए आप enrolled हैं तो उनकी information आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं और जो भी scheme के लिए आप enrolled हैं तो उनकी भी आप लोग information देख सकते हैं click to view वाले option पर एक बार click करेंगे then click करने के बाद में total जितने भी schemes के लिए आप apply कर सकते हैं कि हमारे ration card में कौन कौन सी family member का नाम यहाँ पर aid हो चुका है और ration card number बगएरा क्या है वो आप लोग सभी कुछ information यहीं से प्राप्तिक कर सकते हैं मैंने यहाँ पर AK करके सभी schemes के बारे में बता दिया है और इस new portal में कौन कौन सी apply कर देना है